हाई फ्रेंड्स आज हम देखने वाले हैं कि HTML टेबल कैसे बनाते हैं आपके वेबसाइट पर या ब्लॉग पर एड़ करने के लिए जो HTML टेबल होता है आप देखते होंगे मैं दिखाता हूं आपको HTML टेबल यह लिखिए यह इस तरह से आप टेबल आपको नजर आता रहेगा तो यह कैसे बनाते हैं मैं आपको बताने वाला आईए देखते हैं आपको गुगल पर जाना है और सर्च करना है टेबल आईजर यह देखिए यह वर आपको सर्च करना है टेबल आईजर और सर्च करना है तो यह देखिए पहला ही रिजल्ट आएगा टेबल आईजर स्प्रेड शिट्स टू एस पर आपको क्लिक करना है इस वेबसाइट पर जाना है और यह देखिए बॉक्स आपको दिख रहे हैं यहाप पर जो भी आपकी लिस्ट होगी समझ दिजिए यह क्ल कॉपी कर रहा हूं इसको सिलेक्ट टॉल करके मैंने पूरा यह लिस्ट थी और हैडिंग भी जो आवर क्लायांट्स में लिखी थी है वो भी कॉपी कर रहा हूं यह सारी की सारी लिस्ट मैं कॉपी कर रहा हूं और जो साइट आपने जिस साइट पर अभी हम है उसकी इस और यहाँ पर देखिए, आपको टेबल जो बनेगा, उसमें वर्ड की, टेक्स की साइज कितनी चाहिए आपको, वो आप सिलेक कर सकते हैं, मैं 14px सिलेक कर रहा हूँ, साइज, और कलर आपको जो चाहिए, मुझे रेड कलर चाहिए, तो मैं रेड कलर, जो आपको, टेबल का कलर जो चाहिए, आपके इसाप से सिलेक कर सकते हैं, मैं रेड कलर रखता हूँ, और फाउंट क्या चाहिए आपको, आपके टेबल का, किस फाउंट में आपको रखना है, टेबल के वर्ड्स, मैं इसे सिलेक करता हूँ, या फिर थोमा रखता हूं और इदेखिये बटन दिख रहा आपको टेबल आइज टेबल आइज इस पर क्लिक कर देना है उसके बाद टेबल आइज इट पर क्लिक कर देना है तो इदेखिये ऐसा टेबल नजर आ रहा देगी यह तैयार हो गया आपका टेबल, आवर क्लायंट्स और इस तरह की लिस्ट नजर आएगी, यह जो लिस्ट थी, इसका टेबल बन गया देखिया, HTML टेबल, इसे आप आपके हिसाब से कलर वगेर आपके हिसाब से देखिया, आप बना सकते हो, तो यह देखिये, copy HTML to clipboard, इसे copy करना है, HTML code, यह पुरा HTML code है, इसे copy करना है आपको, और समझ लिजे आपको, blogger, blog पर किसी page में आपको यह टेबल चाहिए, तो आप blogger, blog पर चाहिए, आपके, या फिर आपके website पर आप HTML code add करने का option होगा, तो आपको या फिर पता रहेगा कि आप coding जानते होंगे, तो website designer होंगे आप, तो इस तरह से आप यह code आपके website पर add कर सकते हों, मैं blogger पर आपको एक example के तोर पर बता रहा हूँ, कैसे आप add कर सकते हों, मैं इस blog पर आपको यह code paste करके बताता हूँ, किसी page पर या page पर add करके बताता हूँ, कोई code, new page, यह code copy किया, copy HTML to clipboard पर click करके यह सारा code आपको copy कर लेना है, और blogger में HTML में जाने आपको, और यहाँ पर नीचे यह code paste कर देना है, और publish पर click कर देना, तो देखिए यह page आप देखेंगे या फिर आपको यह blogger post या page देखेंगे, तो यह देखिए इस तरह से यह HTML table टैयार हो गया रहेगा आपके client list के साथ, या फिर किसी दूसरी list आप बनाना चाहते हैं, तो यह table ऐसा आप बना सकते हो, किसी भी list का देखिए, तो यह HTML table टैयार हो गया तो आप आपके website पर या blog पर इस तरह से HTML table टैयार करके add कर सकते हो, वीडियो पसंद आओगा तो जरूर subscribe कीजिए हमारे YouTube चैनल को दोस्तों और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद,